Welcome to Ahuja's recipes. आज हम आपके लिए लाए हैं vegetable rice appam की रेसिपी। ये rice appam खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। जब भी आपके घर में इडली का बैटर बच जाए तो आप उससे ये स्वादिष्ट अप्पम बनाएं। ये बहुत ही कम समय में और आसानी से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसे आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर किसी भी समय बनाकर खा सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ तीन से चार कप जितना idli batter लिया है। idli batter बनाने की लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। इडली बनाने के लिए जितना गाढ़ा हम बैटर रखते हैं उतना ही गाढ़ा बैटर हमें अप्पम के लिए भी रखना है। अब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें आधा कप बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी डालेंगे, आधा कप बारीक कटा हुआ टमाटर, एक चौथाई कप जितना बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, वन फोर्थ कप फ्रोज़न मटर। आप इसकी जगह फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर वन फोर्थ कप जितना बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आप इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच अदरक हरी मिर्च का पेस्ट। फिर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तीखा आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से घोल के साथ मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो अप्पम बनाने का जो बैटर है वो बनकर तैयार है।
सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं।
आप अपने पसंद की और भी सब्जियां इसमें डाल सकते हैं। अब घोल में हम वन फोर्थ टीस्पून जितना बेकिंग सोडा डालेंगे। अब इसे भी हम घोल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके भी अप्पम फूले हुए नहीं बनते हैं तो मेरे इस वीडियो में मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट टिप बताऊंगी जिससे आपके अप्पम भी फूले फूले हुए बनेंगे। अब हम अप्पम बनाना शुरू करेंगे। मैंने यहाँ अप्पम पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है। अप्पम पैन के सभी खाने में हम थोड़ा-थोड़ा सा तेल डाल देंगे। फिर इस तरह से अप्पम पैन को थोड़ा सा गोल गोल घुमा लेंगे जिससे ऊपर तक तेल अच्छी तरह से लग जाए। अब जो अप्पम का घोल हमने तैयार करके रखा है उसे हम सभी खाने में डालेंगे। घोल को हमें पूरा ऊपर तक भरना है, तभी हमारे अप्पम फूले फूले हुए बनेंगे। इसी तरह हम सभी खाने में घोल डाल देंगे। घोल डालते समय हमें गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है। देखिए, मैंने सभी खाने में घोल डाल दिया है। अब गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम रखेंगे और इसे ढककर 40 से 50 सेकंड के लिए पकने देंगे। यहाँ मैं आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप बता रही हूँ।
जब भी आप अप्पम को पलटें तो वो ऊपर की तरफ से एकदम ड्राई हुए नहीं होने चाहिए। अगर ये ऊपर की तरफ से एकदम ड्राई हो गए और उसके बाद आप इसे पलटेंगे तो अप्पम फूले हुए नहीं बनेंगे। इसीलिए अप्पम जब ऊपर की तरफ से इस तरह थोड़ा सा गीला हो तभी हमें इसे पलट देना है, जिससे ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरह फूल जाए। अप्पम पलटने के लिए आप कोई भी नुकीली चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि चाकू, चम्मच वगैरह। तो इसी तरह हम सारे अप्पम को पलट देंगे। अब सभी खानों में हम फिर से थोड़ा-थोड़ा सा तेल डाल देंगे। इतने घोल में से लगभग 30 से 35 जितने अप्पम बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर वापस से इसे ढककर स्लो टू मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए रहने देंगे,
या फिर तब तक जब तक ये नीचे की तरफ से गोल्डन ब्राउन कलर के ना हो जाएं। देखिए दूसरी तरफ से भी अप्पम कितने बढ़िया फूल गए हैं। अभी हमें इसे ऊपर की तरफ से और थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर का करना है, तो हम इसे वापस से पलट देंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए रहने देंगे। देखिए ये अप्पम दोनों तरफ से कितने बढ़िया फूले हैं।
तो आप भी मेरे वीडियो में बताए गए इस इम्पोर्टेंट टिप को ध्यान में रखते हुए अप्पम बनाएंगे तो आपके अप्पम भी इसी तरह एकदम फूले फूले हुए बनेंगे।
अब ये rice appam दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। गर्मा गर्म rice appam को आप Green Chutney, सॉस या नारियल की चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Green Chutney और नारियल चटनी की लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सिलेक्ट करें, जिससे मेरे नए नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।